हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका talkwithabdul चैनल पे। आज की वीडियो टाइटल एंड थंबनेल देख के आपको पता लग गया होगा एसबीआई बेहतरीन इंटर्नशिप आपके लिए लेकर आया हुआ है। भाई यहाँ पे मौका बहुत अच्छा है, आपको मंथली एक अच्छा खासा स्टाइपेंड भी मिलने वाला है, सिलेक्शन भी बहुत आसान है, इतना डिफिकल्ट नहीं है। और अगर आप यहाँ पे एसबीआई में काम करना चाहते हो तो ये मौका बिल्कुल भी मिस मत करना। भाई आपको हमारी इन्फोसिस की वीडियो पसंद आई थी, लेकर आया हूँ एक और बेहतरीन इंटर्नशिप के अपडेट आप लोगों के लिए। वीडियो को एंड तक देखना, बीच में से मत छोड़ना, सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे कि यहाँ पे कौन अप्लाई कर सकता है, क्वालिफिकेशन क्या है, आपको यहाँ पे सिलेक्शन जो है उसके प्रोसेस का पूरा आइडिया ओवरव्यू भी इस वीडियो में ही देने वाला हूँ। एक सवाल है आप सबसे, क्या आपने बाकी इंटर्नशिप की वीडियोस को चेक किया है? हमने रिसेंटली भी अपलोड की हुई है, मुझे कमेंट करके बताना। और आपको कौन से इंटर्नशिप के बारे में जानना है उसके बारे में भी जरूर से कमेंट करके बताना। हमने 2 से 3 वीडियोस इंटर्नशिप के ऊपर बहुत अच्छी बनाई है, अगर आपने नहीं चेक किया तो वो कर लेना। और ऐसी वीडियोस मिस नहीं करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो चलिए इसी के साथ आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक छोटे से रिक्वेस्ट है, अगर आप यहाँ पे वीडियो को एंड तक देखते हो तो सारी चीजें आपको समझ आएगी। बीच में से वीडियो को छोड़ने से क्या होता है, काफी इंफॉर्मेशन अधूरी रह जाती है, अप्लाई करते टाइम जो है दिक्कत आ सकती है। और हाँ, अगर आपको वीडियोस पसंद आती है हमारी तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। टारगेट हम रख रहे हैं सिर्फ और सिर्फ 2000 लाइक्स का, जल्दी से कंप्लीट कर दो। अगर आपको ऐसे वीडियोस का नोटिफिकेशन टाइम पे जैसे ही वीडियो हम अपलोड करें ऐसे चाहिए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अब चलिए बात करते हैं एसबीआई की इस इंटर्नशिप के बारे में। ये जो इंटर्नशिप है इसका नाम जो है आप ऐसा कह सकते हो कि पूरा इन्होंने बहुत अच्छा दिया हुआ है, SBI youth for India fellowship 2024-25। अब यहाँ पे कौन अप्लाई कर सकता है, कैसे अप्लाई कर सकता है, वो सब कुछ बात करेंगे, एक एक करके सब कुछ डिस्कस करते हैं। ये स्टार्ट होने वाली है 1 अगस्त 2024 को। ये जो है 13 मंथ्स मतलब करीब करीब एक साल की इंटर्नशिप है और वो भी फुल टाइम। नो डाउट ये फुल टाइम अपॉर्चुनिटी है, लेकिन आपको अच्छा खासा स्टाइपेंड मिल जाएगा। बहुत अच्छा नहीं बोलूंगा, लेकिन एक डिसेंट स्टाइपेंड जिससे आपका जो है इनिशियल लेवल पे काम हो जाएगा। बाय the way, ये जो अपॉर्चुनिटी है इसके डिटेल्स की बेसिक चीज़ों के बारे में बात करूँ तो आप रूरल कम्युनिटीज़ के साथ काम करोगे, रूरल डेवलपमेंट में काम करोगे, जो जो प्रॉब्लम्स आते हैं, तो काफ़ी अच्छा मौका है, आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिल सकता है। अब बाय the way, अगर आप एसबीआई जैसी कोई रेगुलर वैकेंसीज की तैयारी भी कर रहे हो साथ में, जैसे कि IBPS लेकर आता है, RBI लेकर आता है, एसबीआई की भी अपनी वैकेंसी आती है, तो हमने बैंकिंग की बेहतरीन नोट्स बनाई है। आप यहाँ पे इसको चेकआउट कर सकते हो, इसमें सारे Subjects कवर्ड है। यहाँ पे मोस्टली जो मेन Subjects रहता है ना वो पूरे हमने कवर कर दिए है और इसमें आपको बहुत इन डेप्थ कंटेंट मिल जाएगा। मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक प्रोवाइड कर दी है, ऑफर है आप लोगों के लिए, तो चेक करना मत भूलना। बात करते हैं यहाँ पे eligibility criteria की। तो अगर आपने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है किसी भी फील्ड से तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। ये जो है मेन क्राइटेरिया है, मैं एटलीस्ट में इन्होंने डाला है भाई इतना तो होना ही चाहिए। और इन्होंने कहा है कि before the commencement of the programme दैट मीन्स अगर प्रोग्राम अगस्त 13 को शुरू हो रहा है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो अगर आप अभी फाइनल ईयर में हो और अगर आपका ग्रेजुएशन इसी साल कंप्लीट होने वाला है। बहुत सारे सवाल आते हैं तो आप यहाँ पे एलिजिबल रहोगे। यहाँ पे क्राइटेरिया क्या है भाई, आपका जो बर्थ है सेकेंड अगस्त 1992 और यहाँ पे फर्स्ट अक्टूबर 2003 या ये रेंज के बीच में हुआ होना चाहिए तो आप अप्लाई बिल्कुल कर सकते हो। दैट मीन्स 21 टू 32 की एज लिमिट यहाँ पे इन्होंने अलाउ की हुई है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं इंडियन सिटीजन्स तो अप्लाई कर सकते हैं, नेपाल एंड भूटान के भी सिटीजन्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं इसके एप्लीकेशन का प्रोसेस किस तरीके से। तो आपको यहाँ पे ये वाली वेबसाइट पे जाना है, मैं आपको लिंक वगैरह दे दूंगा, लेकिन फिर भी आप इसको ध्यान में रखो, ये वेबसाइट पे जाना है। फर्स्ट स्टेज जो है इसका रजिस्ट्रेशन एंड ऑनलाइन असेसमेंट। आपका रजिस्ट्रेशन होगा, आपका ऑनलाइन असेसमेंट होगा, आप अपनी स्टोरी, पर्सपेक्टिव, आपका इंटेंशन इस फेलोशिप को ज्वाइन करने का क्या है वो आपको शेयर करना है। कोई एग्जाम ऐसा कुछ बताया नहीं जा रहा है। फिर आपका होगा पर्सनल इंटरव्यू। अगर आप ये फर्स्ट स्टेज को क्लियर कर लेते हो देन आपका आता है पर्सनल इंटरव्यू, जहां पे पैनल आपको जो है सवाल पूछेगी और ये एक वन ऑन वन इंटरव्यू भी हो सकता है, आपके एकेडमिक सवाल के एकेडमिक्स के बाहर का भी क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन जो है वो स्टेज टू में होगा, वो आपको एसएमएस वगैरह या ऑफर लेटर के थ्रू बताया जाएगा। सो, यहाँ पे जो है ये प्रोसेस के अंदर कहीं पे भी मुझे ऐसे ही डिफिकल्ट टेक्निकल एग्जाम नहीं दिख रही है। बस आपका जो है आपका इंटेंशंस इस फेलोशिप को लेके क्या है उसके ऊपर कंप्लीटली आपका सिलेक्शन डिपेंड करता है। बस आप क्राइटेरिया ग्रेजुएशन का है उसके बेसिस पे आप अप्लाई कर सकते हो। सिलेक्शन के बाद बेसिकली आपका ऑनबोर्डिंग वगैरह होगा, वो नॉर्मल है। अब बात करते हैं कि आपको यहाँ पे फेलोशिप किस तरीके से सपोर्ट करेगी। सबसे पहले जो है मंथली अलाउंस आपको मिलेगा पंद्रह हज़ार का, जब भी आप यहाँ पे आ, काम करोगे, जितना टाइम आप काम करोगे ड्यूरेशन। फिर एक मंथली अलाउंस एक हज़ार रुपये का भी मिलेगा जो आपके ट्रांसपोर्ट एक्सपेंस को कवर करेगा। एक और मंथली वन थाउजेंड रुपीज़ का अलाउंस है जो आपके प्रोजेक्ट रिलेटेड एक्सपेंस को भी कवर करेगा। और डेडिकेटेड आपको जो है लैंग्वेज सपोर्ट दिया जाएगा जहां पे भी आप जाओगे, रूरल एरिया में आपको काम करना है तो ये चीज़ रहेगी। And readjustment allowance of seventy thousand upon successful and satisfactory completion of the fellowship. आप यहाँ पे सक्सेसफुली इसको कंप्लीट करते हो, एक अच्छा खासा सेवेंटी थाउजेंड का अमाउंट आपको दिया जाएगा। अगर आप इसको ट्वेल्व थर्टीन मंथ्स की ये इंटर्नशिप है, मंथली आपको सत्रह हज़ार तो मिल ही रहे, प्लस अगर आप सेवेंटी थाउजेंड को भी अगर ट्वेल्व पार्ट्स में डिवाइड करते हो तो करीब करीब आपका जो है छः हज़ार का और एडिशन होता है। तो twenty three thousand rupees per month is not bad. अगर आप इसको अच्छे से कंप्लीट करते हो तो ये अमाउंट आपका मंथली एवरेज मैनेज हो जाएगी। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, आप जहाँ पे भी आना जाना करोगे तो आपको थर्ड एसी का यहाँ पे जो है ट्रेन टिकट दिया जाएगा, आप जहाँ पे भी आपका जो है जाना रहेगा। तो ये भी चीज़ इन्होंने मेंशन की है। आपका health and personal accident insurance policy भी इसके अंदर कवर हो जाएगा। तो मुझे ये इंटर्नशिप तो इंटर्नशिप तो एक्चुअली है, लेकिन इंटर्नशिप से कई ज़्यादा बेनिफिट आपको यहाँ पे प्रोवाइड किए जा रहे हैं। नेक्स्ट बात करते हैं तो आपको और भी बहुत सारे सपोर्ट दिए जाएंगे कि भाई आपको यहाँ पे नए नए जो है प्रीमियर ऑर्गेनाइजेशंस के साथ आपके लिंक्स क्रिएट होंगे, आपको यहाँ पे मेंटरशिप दी जाएगी और एक आप अच्छा खासा जो है एक टेक अवे आपका जो है इस इंटर्नशिप से बहुत अच्छा रहेगा। ये मुझे यहाँ पे जो लिखा हुआ है उससे काफ़ी कुछ दिख रहा है, तो मेरे हिसाब से आपको ज्वाइन करना चाहिए। एक चीज़ यहाँ पे मेंशन नहीं की है कि इसकी लास्ट डेट क्या रहेगी। आप अभी तो अप्लाई कर सकते हो, तो जल्दी से जाके अप्लाई कर देना। अगर लास्ट डेट मुझे पता लगती है मैं यहाँ पे मेंशन कर दूंगा, इसी स्क्रीन पे आ जाएगी, लेकिन जल्दी से अभी जाके अप्लाई कर देना। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। और बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो भाई अगर आप गवर्नमेंट एग्जाम्स की, तो बैंकिंग के नोट्स हमने बनाया है जिसकी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी है। सो उम्मीद करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट करके जरूर से बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।